नमस्कार दोस्तों, आप सभी का कृष्णा ग्वाल एजुकेशनल चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग जानेंगे पाठ्य योजना कैसे बनाते हैं। बीएड कर जब जो लोग बीएड करते हैं तो पाठ्य योजना कैसे बनाते हैं उस, उसी को इसमें देखेंगे पाठ्य योजना कैसे बनाया जाता है। तो चलिए देखते हैं। पाठ्य योजना संख्या नौ हमारा है। तो इसके पहले का भी पाठ्य योजना इस इस चैनल पर अपलोड है, उसको भी देख सकते हैं। आज हमारा नौवां नौवां है, मतलब पाठ्य योजना संख्या नौ है। तो यहाँ छात्राध्यापक लिखेंगे, इसमें अपना नाम लिख देंगे, छात्राध्यापक आप ही रहेंगे। शिक्षण केंद्र में मतलब जिस विद्यालय में आप पढ़ाने जाएंगे उसका नाम यहाँ लिखेंगे। दिनांक में जिस तारीख को पढ़ाने जाएंगे वो दिनांक इसमें रहेगा। कक्षा आठ आठ के लिए हम बना रहे हैं तो कक्षा आठ लिखे हैं। विषय हिंदी, कालांश में रहेगा, मतलब कौन से पीरियड में पढ़ाने जा रहे हैं, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, जो भी पीरियड रहेगा कालांश में वही लिखा जाएगा। और अवधि में लिखा जाएगा, मतलब कितने समय की घंटी आपकी है, तीस, पैंतीस, चालीस, पैंतीस से चालीस रहता है तो हमारा चालीस से हम चालीस लिखे हैं। तो प्रकरण है हमारा, प्रकरण है कर्मवीर। ठीक है, आगे चलते हैं। शिक्षण उद्देश्य हेडिंग डालेंगे, ज्ञानात्मक यहाँ लिखेंगे। इसके बाद लिखेंगे छात्र कर्मवीर के बारे में बता सकेंगे, छात्र कर्मवीर की विशेषता को स्पष्ट कर सकेंगे, कर्मवीर के सुकार्यों को छात्र स्पष्ट कर सकेंगे। बोधात्मक में लिखेंगे छात्र कर्मवीर कविता का अर्थ बता सकेंगे, छात्र कर्मवीर की विशेषता को स्पष्ट कर सकेंगे। और प्रयोगात्मक में लिखेंगे छात्र कर्मवीर पाठ की व्याख्या कर सकेंगे। और आगे चलते हैं। छात्र कर्मवीर की हाँ छात्र कर्मवीर कविता का अर्थ बता सकेंगे, छात्र कर्मवीर की की विशेषता को स्पष्ट कर सकेंगे। प्रयोगात्मक में लिखेंगे अब छात्र कर्मवीर पाठ की व्याख्या कर सकेंगे। यहाँ लिखेंगे छात्र कर्मवीर के गुणों की गुणों की स्पष्ट विवेचना कर सकेंगे। यहाँ लिखेंगे कर्मवीर कर्मवीर की समाज में भूमिका को भूमिका की छात्र व्याख्या कर सकेंगे। आगे चलते हैं। हेडिंग डालेंगे शिक्षण अधिगम सामग्री या शिक्षण सहायक सामग्री, कुछ भी यहाँ हेडिंग डाल सकते हैं आप, कोई दिक्कत नहीं है, दोनों कुछ हेडिंग डाल सकते हैं। शिक्षा सहायक सामग्री या शिक्षण अधिगम सामग्री सही रहेगा दोनों भी। तो इसमें लिखेंगे कक्षा कक्षोपयोगी सहायक सामग्री। शिक्षण विधि में लिखेंगे व्याख्यान विधि, प्रश्नोत्तर विधि आदि, और इन विधियों का प्रयोग किया जाएगा तो यही लिखेंगे। ठीक है, और पूर्व ज्ञान हेडिंग डालेंगे, पूर्व ज्ञान हेडिंग डालेंगे, इसमें लिखेंगे बच्चों को समय के बारे में सदुपयोग की सामान्य जानकारी है। तो पाठ प्रस्तावना हेडिंग डालेंगे, उसमें लिखेंगे पाठ प्रस्तावना प्रस्तावना हेडिंग डालकर लिखेंगे। तो देखिए क्या लिखेंगे, चलो प्रस्तावना प्रश्न उत्तर। तो यहाँ प्रस्तावना प्रश्न में लिखेंगे बच्चों लक्ष्य की प्राप्ति के लिए क्या आवश्यक है। बच्चे उत्तर देंगे समय का सदुपयोग। दूसरा, समय का सदुपयोग करके हम जो कार्य करते हैं उसे क्या कहते हैं? तो बच्चे कहेंगे कर्म। तीसरा है कर्म करने वाले वीर पुरुष को क्या कहते हैं? तो यहाँ बच्चे कहेंगे कर्मवीर। चौथा है कर्मवीर से आप क्या समझते हैं? तो समस्यात्मक प्रश्न हो जाएगा, बच्चे नहीं बता पाएंगे, मौन हो जाएंगे। ठीक है, आगे चलते हैं। उद्देश्य कथन हेडिंग डालेंगे, इसमें लिखेंगे छात्रों आज हम अयोध्या सिंह उपाध्याय की प्रमुख कविता कर्मवीर का विस्तृत अध्ययन करेंगे। प्रस्तुतिकरण हेडिंग डालेंगे और प्रस्तुतिकरण हेडिंग हेडिंग डालकर लिखेंगे प्रस्तुत गद्यांश को एक ही अन्वित में पढ़ाया जाएगा। ठीक है, आगे चलते हैं। मूल पाठ संकेत, देखकर जिसे कहते नहीं, कहने का मतलब शुरुआत का अक्षर लिखा जाता है और अंतिम, एक दो शब्द शुरुआत का लिखा जाता है, एक दो शब्द अंत का लिखा जाता है। मतलब इत, इत, इतने से इतने के बीच की पढ़ाएंगे हम, पढ़ाना है इसमें। ठीक है, आदर्श वाचन हेडिंग डालेंगे, इसमें लिखेंगे छात्राध्यापक द्वारा छात्राध्यापक द्वारा प्रस्तुत गद्यांश नहीं, प्रस्तुत पद्यांश है ना, पद्य है, प्रस्तुत पद्यांश का उचित आरोह अवरोह एवं विराम चिन्हों का प्रयोग करते हुए लय युक्त त्रुटिविहीन आदर्श वाचन छात्र छात्राओं के सम्मुख प्रस्तुत किया जाएगा। अनुकरण वाचन हेडिंग डालेंगे, इसमें लिखेंगे छात्र छात्राओं द्वारा अशुद्ध उच्चारित शब्दों का छात्राध्यापक द्वारा संशोधन कराया जाएगा। आगे चलते हैं। तो यहाँ लिखेंगे अशुद्ध, यहाँ पे शुद्ध, विविध, तो विविध ये शुद्ध है, ये शुद्ध है, और इसमें कठिन में अशुद्ध है और ये शुद्ध है। मुंह ये अशुद्ध है, ये शुद्ध है, ये अशुद्ध है और ये शुद्ध है, भूल कर भूल कर। ठीक है, तो आगे चलते हैं। यहाँ बोध प्रश्न हेडिंग डाल, इसमें बोध प्रश्न लिखेंगे ब्लैक पेन से, इस, इसमें लिखेंगे अब बाधा देखकर कौन नहीं घबराते हैं। दूसरा, कर्मवीर क्या देखकर नहीं घबराते हैं। तीसरा, कर्मवीर कब नहीं उकताते हैं। चौथा, कर्मवीर अपना कार्य कैसे करते हैं।
शब्दार्थ, शब्द अर्थ, शब्दार्थ यहाँ लिखेंगे। यहाँ पे शब्द अर्थ युक्ति, युक्ति प्रयोग। यहाँ पर बाधा अर्थ में लिखेंगे विघ्न, युक्ति लिखेंगे पर्यायवाची, युक्ति प्रयोग अनेक बाधाएं आना। इसी तरह से इसमें विविध, इसमें अनेक पर्यायवाची, किसी कार्य में विविधता, इसमें मदद, इसमें सहायता, पर्यायवाची, कष्ट में सहायता, जगत संसार पर्यायवाची, जगत में कर्तव्य निर्वाह करना। तो आगे चलें, आगे चलते हैं। श्यामपट्ट कार्य, शब्दार्थ ही श्यामपट्ट कार्य है। कक्ष निरीक्षण, तो छात्राध्यापक कक्षा के समस्त छात्र छात्रों छात्र छात्राओं का शब्दार्थ उत्तर पुस्तिका में लिखने का आदेश देकर स्वयं कक्षा में घूमकर निरीक्षण कार्य करेगा। द्वितीय आदर्श वाचन, छात्राध्यापक द्वारा चुने गए पद्यांश का उचित आरोह अवरोह एवं विराम चिन्हों का प्रयोग करते हुए त्रुटिविहीन द्वितीय आदर्श वाचन प्रस्तुत किया जाएगा। आगे चलते हैं। सस्वर वाचन, छात्राध्यापक द्वारा कक्षा के समस्त छात्रों से सस्वर वाचन करवाया जाएगा। भाव विश्लेषण प्रश्न, तो इसमें पहला, वीर पुरुष अपना समय कैसे बिताता है। दूसरा, अपना समय व्यर्थ कौन नहीं गंवाते हैं। तीसरा, काम करने की जगह वीर क्या नहीं करते हैं। काम करने की जगह वीर क्या नहीं करते हैं। चौथा, वीर किससे जी नहीं चुराते हैं। पांचवा, औरों के लिए नमूना कौन बनते हैं। छठा, आकाश को कौन चूमते हैं। सातवां, घने जंगल कैसे होते हैं। आठवां, अंधेरा कहाँ रहते हैं। अंधेरा कहाँ रहते हैं। शिखर कहाँ स्थित है। तो आगे चलते हैं। श्यामपट्ट सारांश, श्यामपट्ट सारांश में लिखेंगे, वीर पुरुष अपना समय व्यर्थ नहीं गंवाते हैं, जो भी कार्य उन्हें करना होता है कर लेते हैं, बातें नहीं बनाते हैं, किसी कार्य के लिए आजकल कर करके अपना समय नहीं बिताते हैं। आगे चलें। मूल्यांकन प्रश्न, मूल्यांकन प्रश्न में लिखेंगे, अपना समय व्यर्थ कौन नहीं गंवाते हैं? दूसरा, किसी काम को पूरा करने के लिए वीर क्या करते हैं? तीसरा, दूसरों के लिए उदाहरण कौन बनते हैं? चौथा, आसमान की बुलंदियों को कौन छूता है? गृह कार्य, गृह कार्य में लिखेंगे, आग की ज्वालाओं से कौन लोग नहीं डरते? दूसरा, क्या कर्मवीर के लिए कोई कार्य संभव नहीं है? क्या कर्मवीर के लिए कोई कार्य संभव नहीं है? तीसरा, कर्मवीर कैसे होते हैं? तो यही था हमारा पाठ्य योजना। तो आप लोग वीडियो को रोक रख, रोक रोक करके आराम से देख सकते हैं और आप लोग अपने मन से भी पाठ्य योजना बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अपने मन से भी जो पढ़ाना हो इसी तरह से बना सकते हैं, या अगर नहीं बना पा रहे हैं तो इस हमारे इस चैनल पर काफ़ी पाठ्य योजना है, वहाँ से आप लोग लिख लिख सकते हैं और लिख करके बना सकते हैं। तो इस चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए। हम मिलते हैं इसी तरह के नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।